हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी को थंबनेल देख के पता चल ही गया होगा कि आज हम बात करने वाले हैं पॉलिटेक्निक कोर्स के बारे में। ये कोर्स क्या है, इसे कैसे करते हैं, दसवीं के बाद कोई स्टूडेंट पॉलिटेक्निक कोर्स कैसे कर सकते हैं और बारहवीं के बाद कोई स्टूडेंट पॉलिटेक्निक कोर्स कैसे कर सकते हैं और इसे करने के बाद हमें किस फील्ड में नौकरी मिलेगी, फिर हमारी सैलरी क्या होगी, इसे करने के बाद क्या हम आगे पढ़ाई को जारी रख पाएंगे, इन सभी प्रश्नों का उत्तर आज आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। तो वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक ज़रूर देखिएगा, जिससे आपको मालूम हो जाएगा कि पॉलिटेक्निक क्या है। सबसे पहले हम बात करते हैं पॉलिटेक्निक वर्ड के बारे में। जो पॉलिटेक्निक वर्ड है ये दो शब्दों से मिलकर बना है, पॉली प्लस टेक्निक। इसका मतलब होता है बहुत सारी कलाओं का संस्थान। आसान वर्ड में अगर हम कहें तो एक ऐसा संस्थान जहां पर अलग-अलग कलाओं के बारे में पढ़ाया जाता है। पॉलिटेक्निक एक ऐसा संस्थान है जहां पर स्टूडेंट इंजीनियर बनने के लिए आते हैं और इंजीनियर बनने की पहली सीढ़ी ही पॉलिटेक्निक कहलाती है। तो ये है पॉलिटेक्निक शब्द का मतलब। अगर आप भी पॉलिटेक्निक के स्टूडेंट हैं या फिर पॉलिटेक्निक करने के बारे में सोच रहे हैं तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा और इसमें मैं आपको कुछ पॉपुलर कोर्स भी बताने वाली हूँ पॉलिटेक्निक के। तो आइए जानते हैं हम इन सभी के बारे में। सबसे पहले हम जानते हैं कि पॉलिटेक्निक कैसे करते हैं। तो पॉलिटेक्निक करने के लिए यहाँ पर मैं आपको चार स्टेप बताऊंगी। पॉलिटेक्निक करने के लिए एक प्रोसेस बनाया गया है जिससे आप पॉलिटेक्निक कर सकते हैं। पॉलिटेक्निक में एडमिशन लेने से पहले आपको टेंथ पास होना कंपलसरी है। अगर आप टेंथ पास नहीं हैं तो आपको पॉलिटेक्निक में एडमिशन नहीं मिलेगा, इसलिए ये कंपलसरी है कि आप टेंथ पास हो। अगर आप टेंथ क्लास में अच्छे मार्क्स से पास होते हैं तो आपको पॉलिटेक्निक संस्थान में, जो गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक संस्थान है, उसमें एडमिशन मिल सकता है। लेकिन अगर आपके दसवीं क्लास में अच्छे मार्क्स नहीं हैं तो आपको किसी प्राइवेट पॉलिटेक्निक संस्थान में एडमिशन लेना होगा। तो मैं आपको सबसे पहला स्टेप बताती हूँ पॉलिटेक्निक करने का। जब आप टेंथ क्लास अच्छे मार्क्स से पास हो जाते हैं तब आपको पॉलिटेक्निक के लिए होने वाले टेस्ट की तैयारी करनी होगी। इस टेस्ट का नाम है डीईटी। डीईटी का मतलब है डिप्लोमा एंट्रेंस टेस्ट। जो भी स्टूडेंट पॉलिटेक्निक में एडमिशन लेना चाहते हैं उन्हें सबसे पहले इस टेस्ट को पास करना होता है। अगर आप इस टेस्ट में अच्छे नंबर से पास हो जाते हैं तो आपको एक गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट में एडमिशन आसानी से मिल जाता है। लेकिन अगर आप इस टेस्ट में पास नहीं हो पाते हैं तो आपको पॉलिटेक्निक के लिए एक प्राइवेट इंस्टीट्यूट में एडमिशन लेना होगा। इसके बाद बात करते हैं सेकंड स्टेप की। तो डिप्लोमा एंट्रेंस टेस्ट पास करने के बाद में आपका एडमिशन पॉलिटेक्निक में हो जाएगा। पॉलिटेक्निक में एडमिशन लेते समय किसी भी ब्रांच का चुनाव आप कर सकते हैं, यानी कि आप किसी भी ब्रांच को चुन सकते हैं। जिस भी फील्ड में आपका इंटरेस्ट है उसी के बेस पर आप पॉलिटेक्निक की ब्रांचेस का चुनाव करें, यानी कि पॉलिटेक्निक की जितनी भी ब्रांच है उन्हें चुनें। जैसे कि अगर आपका इंटरेस्ट कंप्यूटर में है तो आप कंप्यूटर ब्रांच को ही चूज़ करें, और अगर आपका इंटरेस्ट इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में है तो आप इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग ब्रांचेस का ही चुनाव करेंगे और पॉलिटेक्निक में एडमिशन लेंगे। इसके बाद बात करते हैं थर्ड स्टेप की। स्कूल की तरह आपका पॉलिटेक्निक में भी एग्ज़ाम होगा, हर साल आपको एग्ज़ाम देना पड़ेगा और सभी एग्ज़ाम में आपको पास होना ज़रूरी है। अगर आप किसी भी विषय में फेल हो जाते हैं तो उसका पेपर आपको दोबारा देना पड़ेगा, यानी कि उसका री एग्ज़ाम होगा और उसे आपको पास करना होगा। इसी तरह आपको तीन साल में छः बार एग्ज़ाम देने होंगे या फिर तीन बार एग्ज़ाम देने होंगे और सभी एग्ज़ाम को पास करना होगा। इसके बाद बात करते हैं चौथे स्टेप की। तीनों साल सभी परीक्षाओं में पास होने के बाद में आपको डिप्लोमा मिलेगा। इस डिप्लोमा के आधार पर आप कहीं पर भी नौकरी पा सकते हैं। कोई भी गवर्नमेंट सेक्टर में या प्राइवेट सेक्टर में आपको जॉब मिल जाएगी और आप चाहें तो आगे की पढ़ाई भी जारी रख सकते हैं। इसके बाद हम जानते हैं कि बारहवीं क्लास के बाद हम पॉलिटेक्निक कैसे कर सकते हैं। अगर आप ट्वेल्थ के बाद पॉलिटेक्निक का डिप्लोमा का कोर्स करना चाहते हैं तब इस कोर्स का ड्यूरेशन केवल दो साल रह जाता है, जिससे आप ट्वेल्थ और पॉलिटेक्निक डिप्लोमा हासिल कर सकते हैं और ट्वेल्थ बेस पर पॉलिटेक्निक के साथ जॉब के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन अगर आप ट्वेल्थ से पॉलिटेक्निक डिप्लोमा कोर्स करना चाहते हैं तो आपके पास पीसीएम होना आवश्यक है, यानी कि कंपलसरी है, आपके पास पीसीएम ही होना चाहिए, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ। तो अगर आप पॉलिटेक्निक करना चाहते हैं तो जब आप इलेवेंथ क्लास में एडमिशन लेते हैं तभी आप पीसीएम सब्जेक्ट को चुनिएगा, जिससे आगे चल के आपको पॉलिटेक्निक में एडमिशन लेने में सुविधा हो। अगर कैंडिडेट ट्वेल्थ क्लास से पॉलिटेक्निक कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं तो उसके लिए कैंडिडेट को सीईटी की एग्ज़ाम को अच्छे नंबर से पास करना होगा। जो सीईटी एग्ज़ाम है इसे कहते हैं कॉमन एंट्रेंस टेस्ट। ये जो एग्ज़ाम है इसे अच्छे मार्क्स से पास करना होगा, तभी आपको कोई भी गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन मिलेगा। लेकिन अगर आपके अच्छे मार्क्स नहीं आते हैं सीईटी में, यानी कि कॉमन एंट्रेंस टेस्ट में आपके अच्छे मार्क्स नहीं आ पाते हैं, तो फिर आप किसी प्राइवेट कॉलेज से ही इस डिप्लोमा को कर सकते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं कि tenth pass student polytechnic course किस प्रकार से करेंगे। तो टेंथ पास के लिए पॉलिटेक्निक में एडमिशन लेने के लिए आपको एंट्रेंस एग्ज़ाम देना होगा, जिसका नाम है डीईटी, यानी कि डिप्लोमा एंट्रेंस टेस्ट। जो स्टूडेंट पॉलिटेक्निक में एडमिशन लेना चाहते हैं उन्हें इस एंट्रेंस एग्ज़ाम को पास करना होगा। अगर आप इस टेस्ट में अच्छे मार्क्स लाते हैं तो आप गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट में आसानी से पॉलिटेक्निक डिप्लोमा कोर्स के लिए एडमिशन ले सकते हैं, नहीं तो आपको प्राइवेट इंस्टीट्यूट में ही एडमिशन लेना होगा। अगर आप टेंथ क्लास से पॉलिटेक्निक का डिप्लोमा कोर्स करते हैं तो ये कोर्स आपके लिए तीन साल का होता है, यानी कि इसका जो ड्यूरेशन होता है वो थ्री इयर्स का होता है। आगे हम जानते हैं मोस्ट पॉपुलर पॉलिटेक्निक कोर्सेज के बारे में जो कि इंडिया में अवेलेबल है। तो अभी तक हमने बात किया कि पॉलिटेक्निक डिप्लोमा कैसे करते हैं, और अब हम बात कर रहे हैं कि इंडिया में मोस्ट पॉपुलर पॉलिटेक्निक कोर्सेज कौन-कौन से अवेलेबल हैं। तो यहाँ पर मैंने आपको लिस्ट ही दिखा दी है जो कि आप देख सकते हैं। सबसे पहला जो कोर्स है यह है diploma in computer science and engineering, diploma in civil engineering, diploma in electrical engineering, फिर है diploma in mining, diploma in electronics and communication engineering, फिर दिया गया है diploma in mechanical automobile engineering और diploma in mechanical production engineering. तो इस तरीके से ये मोस्ट पॉपुलर पॉलिटेक्निक कोर्स हैं जो कि इंडिया में अवेलेबल हैं। तो इनमें से आप अपने चॉइस के हिसाब से कोई सा भी कोर्स कर सकते हैं। आगे हम बात करते हैं कि पॉलिटेक्निक में कौन-कौन से ब्रांच होते हैं। जैसा कि मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि पॉलिटेक्निक का मतलब होता है बहुत सारी कलाओं का संस्थान, इसीलिए पॉलिटेक्निक में इंजीनियरिंग और नॉन इंजीनियरिंग से संबंधित बहुत सारी ब्रांचेस होती, लेकिन सभी पॉलिटेक्निक में सभी ब्रांचेस नहीं होती है। यहाँ पर मैं आपको कुछ लिस्ट दिखाऊंगी जिनमें काफ़ी सारे ब्रांचेस दी गई हैं। सबसे पहले आपको अपना इंटरेस्ट देखना होगा, जिस फील्ड में भी आपका इंटरेस्ट है उसी बेस पे आप किसी भी ब्रांच को चूज़ कर सकते हैं और उससे पॉलिटेक्निक डिप्लोमा पूरा कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए लिस्ट दिखाया गया है, architectural assistantship, automobile engineering, chemical engineering, civil engineering, computer engineering, computer science and engineering, electrical engineering, इसके बाद दिया गया है electronics and communication engineering, electronics and communication engineering industry integrated, electrical and electronics engineering, electronics microprocessor, electronics and telecommunication engineering, fashion design, food technology, garment technology, information technology, instrumentation technology, interior design and decoration, leather technology, leather technology footwear, library and information sciences, mechanical engineering, mechanical engineering refrigeration and air conditioning, mechanical engineering tool and die, marine engineering, medical laboratory technology, plastic technology, production and industrial engineering, textile design, textile processing, textile technology. तो ये सारे ब्रांचेस हैं पॉलिटेक्निक डिप्लोमा के। इनमें से आप अपने इंटरेस्ट के बेस पर ही कोई सा भी एक ब्रांच चुन सकते हैं और उससे अपना पॉलिटेक्निक डिप्लोमा पूरा कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि पॉलिटेक्निक डिप्लोमा करने का फ़ायदा क्या है, इसे करने के क्या-क्या बेनिफिट हैं। तो सबसे पहला बेनिफिट ये है कि आप पॉलिटेक्निक जो डिप्लोमा है इसे टेंथ क्लास या फिर ट्वेल्थ क्लास के बाद ही कर सकते हैं। दूसरा बेनिफिट आता है पॉलिटेक्निक डिप्लोमा में आपको कोर्स के बारे में प्रैक्टिकल तरीके से सिखाया जाता है। थर्ड बेनिफिट है पॉलिटेक्निक डिप्लोमा को करने के बाद आप किसी भी गवर्नमेंट और प्राइवेट जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं।
जो चौथा बेनिफिट है, ये है इस डिप्लोमा कोर्स को करने के बाद आप डायरेक्ट इंजीनियरिंग के सेकेंड ईयर में एडमिशन ले सकते हैं। तो ये सारे बेनिफिट है पॉलिटेक्निक डिप्लोमा करने के। अब हम बात करते हैं कि पॉलिटेक्निक करने के बाद क्या करें। तो अगर हम चाहें तो पॉलिटेक्निक करने के बाद किसी भी गवर्नमेंट या फिर प्राइवेट सेक्टर में जॉब कर सकते हैं, जहां हमें एक अच्छी सैलरी पे जॉब मिल जाएगी। और अगर हम चाहें तो पॉलिटेक्निक करने के बाद अपनी पढ़ाई को भी जारी रख सकते हैं। तो ये है पॉलिटेक्निक करने के बाद हमारे पास ऑप्शंस, चाहे तो हम जॉब करें या फिर चाहे तो हम आगे अपनी पढ़ाई को जारी रखें। इसके बाद बात करते हैं कि अगर हम जॉब करना चाहें तो हमें जॉब किस प्रकार के मिलेंगे। तो पॉलिटेक्निक करने के बाद में आप किसी भी गवर्नमेंट या फिर प्राइवेट सेक्टर में जॉब कर सकते हैं, ये तो मैंने आपको बता ही दिया। लेकिन अगर आपने किसी भी अच्छे ब्रांच से डिप्लोमा पूरा किया है, जैसे कि मान लीजिए कंप्यूटर, इलेक्ट्रिकल या फिर मैकेनिकल जैसी ब्रांचेस से आपने डिप्लोमा कर लिया है, तो आपके पास बहुत सारे ऑप्शन होते हैं जॉब के। जैसे कि अगर आपने मैकेनिकल ब्रांच से डिप्लोमा किया है तो आपका रेलवे विभाग या फिर किसी तरह के वाहन विभाग में नौकरी मिलने के चांसेस बढ़ जाते हैं, या फिर किसी भी मशीन बनाने वाली कंपनी में आपको अच्छी नौकरी मिल सकती है। और फॉर एग्जांपल अगर आपने एक कंप्यूटर ब्रांच से डिप्लोमा पूरा कर लिया है तो आपको कंप्यूटर से रिलेटेड जॉब मिलेगी, जैसे कि डाटा एंट्री, एनालिटिक्स, इस प्रकार के आपको कंप्यूटर से रिलेटेड ही जॉब मिलेंगे। तो ये है आपके जॉब मिलने के चांसेस। इसके बाद बात करते हैं कि जॉब के बाद हमारी सैलरी कैसी होगी। तो पॉलिटेक्निक करने के बाद में अगर आप तुरंत नौकरी पाना चाहते हैं तो आपको ज़्यादा अच्छी सैलरी तो नहीं मिलेगी, लेकिन आपको लगभग दस हज़ार के करीब सैलरी मिल जाएगी। ये मैं आपको लगभग बता रही हूँ, इससे ज़्यादा भी मिल सकती है या हो सकता है इससे कम भी मिले। और अगर आप तीन साल की डिग्री और कर लेते हैं तो आपको पंद्रह हज़ार से बीस हज़ार सैलरी की नौकरी मिल सकती है। लेकिन अगर आप पॉलिटेक्निक के बाद में नौकरी करते हैं और साथ में अपनी बीटेक की पढ़ाई भी करते हैं तो बाद में आपको बीस हज़ार से पच्चीस हज़ार सैलरी तक की एक अच्छी खासी जॉब मिल जाएगी, क्योंकि तीन साल की बीटेक और तीन साल का आपका वर्क एक्सपीरियंस हो जाएगा, जिसके आधार पर आपको अच्छी खासी सैलरी मिल सकती है। तो इस प्रकार से आप खुद डिसाइड कर सकते हैं कि पॉलिटेक्निक करने के बाद आपको जॉब करना है डायरेक्ट या फिर जॉब के साथ साथ अपनी पढ़ाई भी जारी रखनी है। अब हम बात करते हैं कि बीटेक कैसे करें। आप पॉलिटेक्निक के बाद भी बीटेक कर सकते हैं। बीटेक में आपको दो एग्ज़ाम के जरिए एडमिशन मिल जाएगा। एक एग्ज़ाम है लेटरल एंट्री एग्ज़ाम और जो दूसरा एग्ज़ाम है ये है इंजीनियरिंग एंट्रेंस एग्ज़ाम। अगर आप पॉलिटेक्निक के बाद लेटरल एंट्री एग्ज़ाम के ज़रिए एडमिशन लेते हैं तो आपको डायरेक्ट इंजीनियरिंग के सेकेंड ईयर में एडमिशन मिलेगा, यानी कि बीटेक के सेकेंड ईयर में आपको डायरेक्ट एडमिशन मिल जाएगा। Lateral entry exam state level का एग्ज़ाम होता है। आप अपनी रैंक के अनुसार काउंसलिंग के समय अपने स्टेट से कॉलेज चुनने में सक्षम होंगे। अधिकतर इंजीनियरिंग कॉलेज में लेटरल एंट्री के रिजर्व्ड सीट होते हैं, लेकिन आईआईटी में कोई लेटरल सीट नहीं है। तो इस प्रकार से आप चाहे तो लेटरल एंट्री एग्ज़ाम के जरिए बीटेक में एडमिशन ले सकते हैं या फिर इंजीनियरिंग एंट्रेंस एग्ज़ाम के जरिए भी बीटेक में एडमिशन ले सकते हैं।
अगर आप पॉलिटेक्निक के बाद भी आगे अपनी पढ़ाई को जारी रखना चाहते हैं तो आप पॉलिटेक्निक करने के बाद उसी ब्रांच से डिग्री भी कर सकते हैं। अगर आपने इलेक्ट्रिकल ब्रांच से अपना डिप्लोमा किया है तो आप इलेक्ट्रिकल ब्रांच से ही बीटेक को कर सकते हैं और उसके बाद एमटेक भी कर सकते हैं। एमटेक करने के बाद या फिर बीटेक करने के बाद ही आपको एक अच्छी नौकरी मिल पाएगी, जिससे आपको अच्छी सैलरी भी मिल जाएगी। यहाँ पर एक नोट करने वाली बात मैं आपको बताती हूँ कि अगर आपको जल्दी जॉब चाहिए तो आप पॉलिटेक्निक की जगह आईटीआई करें। आईटीआई पे हमने पहले ही वीडियो बना दी है तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा और साथ ही आई बटन में भी आपको उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा। तो अगर आप जल्दी नौकरी पाना चाहते हैं तो आप पॉलिटेक्निक की जगह आईटीआई कर सकते हैं, ये आपके लिए काफ़ी बेस्ट रहेगा। और फिर हम बात करते हैं कि पॉलिटेक्निक के बाद अगर हम आईआईटी करना चाहें तो किस तरीके से करेंगे। तो पॉलिटेक्निक करने के बाद अगर आप आईआईटी में जाना चाहते हैं तो आपको जे डबल ई मेन का एग्ज़ाम देना होगा और उसके बाद J double E advance exam देना होगा। इसके अलावा आईआईटी में कोई लेटरल एंट्री नहीं है, लेकिन इस एग्ज़ाम के ज़रिए आप बीटेक के पहले वर्ष में एडमिशन लेने में सक्षम होंगे। तो thank you so much for watching this video. अगर आपको हमारी ये वीडियो ज़रा भी हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इसे एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा, जिससे आगे आने वाली सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिलते रहेंगे और आप हमारी सभी वीडियोस आसानी से देख पाएंगे।